ये गाड़ी की चाबी आपसे दूर होगी तो गाड़ी नहीं स्टार्ट होगी। टच स्क्रीन लगी हुई है, इसमें कोई बटन नहीं है। आप सर पावर स्टीयरिंग दिया हुआ है, पावर विंडो इजीली मतलब कि सेकंड दो पर्सन आराम से बैठ सकते हैं। नीचे की तरफ देखेंगे गुड स्पेस बना हुआ है।
जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel auto bike junction में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे एक ऐसी इलेक्ट्रिक कार के बारे में जो टाटा के नैनो से भी काफ़ी छोटी इलेक्ट्रिक कार, जिसमें लग्जरी कार के जैसा फीचर्स दिया गया है। साथ ही बेहतरीन फीचर्स और पावर स्टीयरिंग भी प्रोवाइड की गई है। जी हां दोस्तों, हम बात कर रहे हैं बेहद ही फेमस और stylish electric Yakuza EV car की। इस वीडियो में दोस्तों इस कार की features, on road price, specification और सीटिंग कैपेसिटी की, और साथ में ही जानेंगे कि क्या इस इलेक्ट्रिक कार को हम परचेज कहां से कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से विनम्र आग्रह है कि आप अपने ही YouTube channel auto bike junction को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। दोस्तों, Yakuza कंपनी एक इलेक्ट्रिक बाइक और स्कूटर्स बनाने वाली कंपनी है, जिसका मैन्युफैक्चरिंग हब हरियाणा के सिरसा में है। दोस्तों, यह कार टाटा की नैनो से भी सस्ती, हैवी और माइलेज देने वाली फोर व्हीलर है। काफी शानदार स्टाइलिश लुक में डिजाइन किया गया है। फोर व्हील होने के साथ साथ इसमें बड़ी कारों जैसी शानदार फीचर्स मिलते हैं। इसे अभी हाल ही में कंपनी ने लॉन्च किया है। पूर्णतः मेड इन इंडिया कार है Yakuza Karishma इलेक्ट्रिक ईवी। इसमें power window, push button, store system, touch screen display, जिसमें गूगल मैप और अपने मोबाइल को कनेक्ट कर सकते हैं। साथ ही rear view, back camera, music system and speaker, साथ ही ब्लोअर विथ फैन दिए गए हैं। दोस्तों, यह तीन कलर ऑप्शन के साथ में मार्केट में आती है, जिसमें रेड, ब्लू, व्हाइट कलर शामिल है। इससे पहले लॉन्चिंग की अपेक्षा अब और भी अपग्रेड किया गया है। बहुत सारे फीचर्स इसमें बदलाव के रूप में देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट लुक की बात करें तो काफी स्टाइलिश लुक में नजर आती है Yakuza की करिश्मा कार। यहाँ पर चौड़ी विंडशील्ड और विंडशील्ड को साफ सफाई के लिए पावर मोटर सिंगल वाइपर दिया गया है। काफी तेज रोशनी वाली डीआरएल के साथ एलईडी हेडलाइट्स मिल जाते हैं। तो रात के समय जब जलते हैं तो कुछ इस तरह से नजर आती है। इसकी रोशनी रात के समय और भी ज्यादा तेज हो जाती है। दोनों ही हेडलाइट्स के बीच में काफी शानदार लुक में Yakuza की लोगो मोनोवेजिंग दी गई है। नीचे की साइड में ग्रिल और नंबर प्लेट लगाने की जगह, साथ ही बड़ी कलर ऑप्शन के साथ में बम्पर दिया गया है। फोर व्हील 10 इंच के गाड़ी के साथ और एक स्पेयर व्हील भी गाड़ी के साथ दिया गया है। दो दरवाजे मिल जाते हैं, साथ ही एडजस्टेबल ओआरवीएम दोनों ही साइड में दिया गया है। साइड मिरर यानी कि ओआरवीएम पर ही आप डीआरएल लाइट भी लगा देख पाएंगे।
साथ ही इसके चारों पहियों में एलॉय व्हील दिया गया है। दोस्तों, काफ़ी किफ़ायती और स्टाइलिश ईवी कार आपको कम से कम बजट में देखने को मिल जाता है। आपको अगर कम दूरी तय करना है तो यह विकल्प आपके लिए काफ़ी बेहतर साबित हो सकता है। आप इसे परचेस करके अपने पॉकेट पर अच्छा खासा बचत कर सकते हैं। अगर इंटीरियर की बात करें तो आपको यह कार टू प्लस वन यानी कि थ्री सीटिंग कैपेसिटी में मिल जाती है। स्पेस आप अच्छा खासा देख पाते हैं इस कार में। आगे की तरफ ड्राइवर सीट के लिए एक सीट प्रोवाइड कराई गई है, जो कि adjustable with dual colour tone में दिया गया है। सामने की तरफ पावर स्टीयरिंग मिल जाती है। डैशबोर्ड काफी खूबसूरत और स्टाइलिश दिया गया है। सामने की तरफ ही इसका digital speedometer with touch screen दिया गया है, जो साइज वाइज काफी बड़ी है। यहीं पर आप अपने मोबाइल कॉल्स, ब्लूटूथ वगैरह साथ में एफएम वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, आगे की तरफ सिर्फ एक ही सीट प्रोवाइड कराई गई है। पीछे की साइड सीट पर दो लोग आराम से बैठ सकते हैं। यानी कि अगर देखा जाए तो 300 केजी या 400 केजी तक की आप वजन इस गाड़ी में बैठा सकते हैं। सेंट्रल लॉकिंग की आपको मिल जाती है। आगे की दोनों तरफ पावर विंडो और बेहतरीन बूट स्पेस दिया गया है। Yakuza Karishma इलेक्ट्रिक कार में आप कम बजट में एक शानदार कार की फुल फीलिंग महसूस कर पाएंगे। हस्बैंड वाइफ और बच्चों के साथ आपको अगर नज़दीक की रिलेशन या फंक्शन वगैरह में जाना है या फिर विथ फैमिली आप मार्केट में घूमना चाहते हैं तो आपके रोज़मर्रा की जीवन शैली में आम भूमिका निभा सकता है Yakuza की ईवी इलेक्ट्रिक कार। काफ़ी शानदार दमदार बैटरी पैक के साथ आती है। इसमें बैटरी सिस्टम प्रोवाइड कराई गई है जो 4 से 5 घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। दोस्तों, अगर यह स्मॉल इलेक्ट्रिक कार एक बार फुल चार्ज हो जाती है तो आप इजीली इससे 150 किलोमीटर से 175 किलोमीटर की शानदार माइलेज रेंज ले सकते हैं। दोस्तों, बाहर और अंदर के डोर हैंडल बार पर क्रोम का वर्क आपको देखने को मिल जाता है। केबिन साइड या अंदर की तरफ देखें तो यहाँ पर ऊपर की तरफ रूफ पर आपको हवा और गर्मी से बचने के लिए सनरूफ भी प्रोवाइड कराई गई है, ताकि गाड़ी चलाते समय आपको गर्मी वगैरह महसूस न हो। पीछे की साइड में देखें तो ऊपर की साइड में शीशे की विंडो, नीचे की तरफ डीआरएल इंडिकेटर और नंबर प्लेट लगाने की जगह मिल जाती है। दोस्तों, आप अगर एक बार छोटी रकम लगाते हैं इस कार को खरीदने में, उसके बाद आपको कुछ भी इन्वेस्ट नहीं करना है। बस थोड़ी सी बिजली में चार्ज करके आप इसे इजीली चला सकते हैं।
कंप्लीटली SUV का फील महसूस करेंगे आप इसे ड्राइव करते समय। गरीबों और कम बजट वालों के लिए यह किसी लग्जरी कार से कम नहीं है। Yakuza की करिश्मा कार। हैंडल बार में आप Yakuza की वेजिंग देख पाएंगे, साथ ही चाबी और पुश बटन स्टार्ट सिस्टम लगा मिलता है। थ्री मोड ऑप्शन के साथ आती है। पीछे की साइड में इस इलेक्ट्रिक कार को चार्ज करने के लिए चार्जर पॉइंट दिया गया है। आपको कंपनी की तरफ से चार्जर मिल जाता है। आप अपने घर के ही नॉर्मल सॉकेट में प्लग करके इजीली चार्ज कर सकते हैं। सत्तर किलोमीटर प्रति आवर की टॉप स्पीड देखने को मिलता है। आगे की तरफ दोनों ही साइड में पावर विंडो, पीछे की सीट डुअल टोन कलर के साथ दी गई है। पिछले सीट के नीचे काफी अच्छा खासा बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। पीछे से भी पैसेंजर को हवा वगैरह लगने के लिए भी बैक ग्लास दिया गया है। अगर इसकी कीमत की बात की जाए तो यह Yakuza Karishma electric mini car आपको एक लाख पच्चीस हजार रुपए के आसपास मिल जाती है। आप इस गाड़ी को खरीदने के लिए Yakuza की वेबसाइट पर जाकर बुकिंग कर सकते हैं। आने वाले कुछ ही महीनों में आपके शहरों में भी अवेलेबल हो जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले किसी अन्य गाड़ी के Review वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम।